इस वीडियो में हम सीखेंगे और याद करेंगे Charter act 1833 के बारे में। हमारी कोशिश है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको Charter act 1833 याद रहे। वीडियो के अंत में प्रश्नों को जरूर हल करें। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहला सवाल यह है कि इस Charter act को क्यों पास किया गया। आइए Charter act 1833 के बैकग्राउंड के बारे में जानें। फर्स्ट पॉइंट है कि साल 1833 में ब्रिटेन में बहुत बदलाव आ रहे थे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से। सेकंड पॉइंट है कि ब्रिटेन में अब गवर्नमेंट और इंडस्ट्रीज का संबंध लेसे फेयर के सिद्धांत पर चलने लगा था। लेसे फेयर के प्रिंसिपल में गवर्नमेंट का रोल बिजनेस में कम से कम होता है, मतलब सरकार का बिजनेस में इंटरवेंशन बहुत कम होना चाहिए। थर्ड पॉइंट है कि रिफॉर्म एक्ट 1832 में पास हुआ, जिससे लिबरल मूवमेंट को मदद मिली। अब सोसाइटी में लिबरलिज्म और रिफॉर्म पर जोर दिया जाता था। जब ये चार्टर बिल संसद में लाया गया तब विग पार्टी पावर में थी और उस समय संसद रिफॉर्म्स, फ्री ट्रेड और लॉ के कोडिफिकेशन को सपोर्ट कर रही थी। Charter act 1833 के बेसिक्स समझते हैं। Charter act 1833 के काफी सारे नाम हैं, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1833 या saint helena act 1833। इस एक्ट से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने east india company से सेंट हेलेना नाम का आइलैंड ले लिया, इसलिए इस एक्ट को हम saint helena act के नाम से भी जानते हैं। Charter act 1833 ने east india company का टर्म 20 साल बढ़ा दिया। अब हम जानेंगे चार्टर्स एक्ट के प्रोविजंस के बारे में। फर्स्ट पॉइंट है कि Office of Governor General बनाया गया। एक्चुअली उन्होंने कुछ नया नहीं बनाया, पर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का नाम बदलकर गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कर दिया, क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेशन का सेंट्रलाइजेशन करना चाहते थे। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को अब कानून बनाने की पावर दे दी गई थी। बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसीज से कानून बनाने की पावर ले ली गई। सिविल और मिलिट्री पावर्स भी अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास आ गई थी। पहली बार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एस्टैब्लिश हुई। जहां पर भी ब्रिटिश टेरिटरी थी भारत में, इस सरकार के पास सारी अथॉरिटी आ गई थी उन जगहों पर। पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बने लॉर्ड william bentick. Second point है powers of governor general in council. पहले हमने पढ़ा था कि कैसे गवर्नर जनरल को एक काउंसिल मदद करती थी। अब देखते हैं कि इस एक्ट ने काउंसिल में क्या बदलाव किए हैं। इस एक्ट ने एक फोर्थ मेंबर अपॉइंट किया इस काउंसिल में।
जिसका सिर्फ कानून बनाने का काम था। इस सदस्य के पास कोई वोटिंग का अधिकार नहीं था। ये काउंसिल ब्रिटिश इंडिया में लागू होने वाले कानूनों को रिपील, अमेंड और चेंज कर सकती थी। किसी भी डिस्प्यूट में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का डिसीजन फाइनल था। अगर काउंसिल्स के सजेशंस में डिफरेंस रहे गवर्नर जनरल से, तो गवर्नर जनरल उन सजेशंस को रिजेक्ट कर सकते थे। सिविल, मिलिट्री और revenue matters governor general council की कंसल्टेशन से कंट्रोल करते थे। इस एक्ट से फाइनेंशियल रिसोर्सेज का सेंट्रलाइजेशन हुआ। अब काउंसिल के पास सारे फाइनेंशियल मैटर्स आ गए, जैसे रेवेन्यू कैसे रेज करना है और एक्सपेंडिचर कैसे करना है। ब्रिटिश टेरिटरी में रह रहे लोगों पर बने लॉस को governor general in council repeal, alter और अमेंड कर सकते थे। पर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के पास काउंसिल के द्वारा बनाए गए लॉस पर वीटो पावर थी। थर्ड पॉइंट है कंपनी के कमर्शियल प्रिविलेजेस के खत्म होने के बारे में। कंपनी के सारे कमर्शियल प्रिविलेजेस इस एक्ट ने खत्म कर दिए। अब कंपनी का चाय और चीन के साथ ट्रेड पर मोनोपोली खत्म हो गई। कंपनी का जमीन पर कब्जा तो था, पर वह क्वीन के ट्रस्टी के रूप में था। फोर्थ पॉइंट है इंडिया का लीगल ब्रिटिश कॉलोनी बन जाना। यूरोपियंस और ब्रिटिश के इंडिया में एंट्री पर सारे रिस्ट्रिक्शंस खत्म हो गए। ब्रिटिशर्स अब इंडिया में जमीन खरीद सकते थे। वो अब बिना रोक टोक के इंडिया में ट्रैवल कर सकते थे। फिफ्थ पॉइंट है बोर्ड ऑफ कंट्रोल में मिनिस्टर ऑफ इंडियन अफेयर्स की एंट्री होना। President of board of control अब मिनिस्टर ऑफ इंडियन अफेयर्स को बनाया गया। सिक्स्थ पॉइंट है लॉ कमीशन का बनना। इस एक्ट ने इंडिया में लॉ के कोडिफिकेशन की कोशिश की। Charter act 1833 ने एक लॉ कमीशन के अपॉइंटमेंट की बात की। 1834 में पहला लॉ कमीशन अपॉइंट हुआ। इसके चेयरमैन लॉर्ड मैकॉले बने। इसमें तीन और मेंबर्स थे जो कि कैलकाटा, मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसीज को रिप्रेजेंट कर रहे थे। लॉ कमीशन ने draft of penal code government को सबमिट किया 1837 में। इस ड्राफ्ट को मैकॉले कोड कहा गया, पर इस ड्राफ्ट को इंप्लीमेंट 1860 में किया गया। इस तरह से कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर साल अठारह में आया, इंडियन पीनल कोड साल 1860 में आया और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड साल अठारह में आया। सेवेंथ पॉइंट है सिविल सर्विसेज का सभी के लिए ओपन होना और मेरिट पर सिलेक्शन शुरू होना। इस एक्ट ने रिलीजन, कलर, कास्ट के सभी रिस्ट्रिक्शन हटा दिए।
अब मेरिट पर लोगों का सिलेक्शन होना था। अब इंडियंस भी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते थे। इस एक्ट ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को कंपटीशन की प्रोसेस से वैकेंसी की तुलना में सालाना चार गुना अधिक उम्मीदवारों को नामांकित करने की शक्ति दी। ये कोशिश थी सिविल सेवा में ओपन कंपटीशन के सिस्टम को शुरू करने की, पर ये इतने अच्छे से लागू नहीं हो सका। एथ पॉइंट है स्लेवरी को खत्म करना। इस एक्ट ने स्लेवरी को ब्रिटिश इंडिया से खत्म करने की कोशिश की। गवर्नर जनरल इन काउंसिल को ब्रिटिश इंडिया से स्लेवरी खत्म करने के लिए कदम उठाने को कहा गया। अंत में स्लेवरी इंडिया में 1843 के एक्ट से खत्म हुई। अब कुछ और इंपॉर्टेंट प्रोविजंस के बारे में जानते हैं। नाइन्थ पॉइंट है, इस एक्ट ने बिशप्स का नंबर बढ़ा के तीन कर दिया। बिशप ऑफ कैलकाटा को मेट्रोपॉलिटन बिशप ऑफ इंडिया बनाया गया। टेंथ पॉइंट है, इस एक्ट ने प्रोविजन रखा प्रेसिडेंसी ऑफ आगरा और फोर्ट विलियम्स बनाने का, पर यह प्रोविजन कभी लागू नहीं हो सका। अब आप Charter act 1833 पर बेस्ड क्वेश्चंस ट्राई करें। आशा करते हैं कि आपको Charter act 1833 को विजुअलाइज करके पढ़ने में मजा आया होगा। हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ऐसा पढ़कर कैसा लगा। अगर आपको Visualization से पढ़ने में मजा आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहेंगे।